हेलो दोस्तों, My Own Tech Guide में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपका SBI kiosk में एक अकाउंट है और आप उसे बंद कराकर अपने मेन ब्रांच में अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं, और दोस्तों आपके साथ ये प्रॉब्लम है कि आपने जिस kiosk में अपना अकाउंट ओपन कराया था वो kiosk बंद हो गया है या फिर वो खुलता ही नहीं है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको मेन ब्रांच में अकाउंट ओपन कराने के लिए पहले kiosk account को बंद कराना होता है, उसके बाद ही आपका मेन ब्रांच में ओपन होता है। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा। सो चलिए शुरू करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, अगर आप SBI के मेन ब्रांच में अपना अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं और आपका kiosk में बैंक है तो वहाँ पे आपका अकाउंट नहीं ओपन होगा और ना ही आप अपने kiosk bank को मेन में कन्वर्ट करा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पहले kiosk का अकाउंट बंद कराना होगा। इसके लिए आपको kiosk में जाना होगा और वहाँ पे आपको एक आवेदन लिखना होगा कि हमारा अकाउंट बंद कराना है और उसमें आपको सील मोहर और उनकी दस्तखत लगवाना होगा। इसके बाद आपको होम ब्रांच में जाना है और वहाँ से आपका अकाउंट क्लोज कर दिया जाएगा। तो ऐसे में अगर आपका जो kiosk bank है वो बंद हो गया है या फिर नहीं खुलता है तो आप ऐसे में kiosk में अपने आवेदन का सील मोहर नहीं लगवा पाएंगे, तो आपको अपना अकाउंट बंद करने में दिक्कत होगी। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपना बताने जा रहा हूँ मेरे साथ क्या प्रॉब्लम हुई थी। तो दोस्तों कुछ ऐसा ही मेरे साथ हुआ था। मैं भी अपने मेन ब्रांच में अकाउंट ओपन करना चाहता था, लेकिन मेरा भी एक kiosk में अकाउंट था जिसकी वजह से वहाँ पे अकाउंट नहीं ओपन हो रहा था। और मैं जब ब्रांच में गया और वहाँ पे पूछा तो उन्होंने भी बोला कि जाइए पहले kiosk को बंद कराइए। तो मैं वहाँ पे kiosk में गया तो पता चला कि वो बंद है। मैंने एक दिन गया और इसके बाद वहाँ पे पता चला कि कोई वहाँ पे रहते हैं जो कि सील मोहर लगा देंगे। तो फर्स्ट दिन मैं वहाँ से चला आया और दूसरे दिन मैं फिर से गया और फिर से वहाँ पे कोई नहीं मिला। तो मैं फिर से मेन ब्रांच में आया और वहाँ पे मैंने कहा कि वहाँ पे कोई बैंक ही नहीं ओपन कर रहा है, तो ऐसे में मैं सील मोहर कैसे लगवाऊँ। तो उन्होंने बताया कि आप मेन ब्रांच के सामने ही एक kiosk था, तो उन्होंने बोला कि आप सामने चले जाइए और वहाँ पे लगवा लीजिए तो वहाँ से हो जाएगा। तो मैं वहाँ पे सामने गया और वहाँ से ही kiosk की सील मोहर लगवा लिया। तो दोस्तों अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम है तो आप पास के किसी भी kiosk में जाइए और वहाँ से अपना सील मोहर लगवा लीजिए, बशर्ते कि आपका जो भी होम ब्रांच है दोनों kiosk का सेम ही होना चाहिए, तो आपका अकाउंट क्लोज हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट देना होगा ये भी मैं बता देता हूँ।
तो दोस्तों, आपको एक आवेदन लिखना होगा जो कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है। अगर आपको आवेदन अच्छे से डिटेल में चाहिए तो इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, जहां से आप अच्छे से एक आर्टिकल पढ़ सकते हैं और अपना आवेदन बना सकते हैं। और दोस्तों, आवेदन के साथ आपको सील मोहर लगवाना होगा जिस भी कियोस्क में आपका अकाउंट है। और इसके बाद आपको अपना पासबुक भी वहाँ पे लगाना होगा और उसकी फ़ोटो कॉपी और आधार कार्ड लगाना होगा। और इसके साथ ही आपको अगर आपके अकाउंट में पैसे हैं तो उसको निकालने के लिए आपको एक कैश विड्रॉवल स्लिप भी लगानी होगी, जिससे कि आपका पैसा निकलता है। तो आपका जितना भी पैसा होगा आप पहले अकाउंट में चेक करा लेंगे और उसको भी यहाँ पे मेंशन कर देंगे कि हमारा इतना पैसा है। तो आपका अकाउंट जब क्लोज होगा तो आपको पैसे भी मिल जाएंगे। आप थोड़ा सा वेट कर लेंगे तो आपको प्रोसेस होने के बाद आपका पैसा मिल जाएगा और आपको बुला कर दे देंगे। मेरे अकाउंट में सिर्फ चालीस रुपये थे तो भी उन्होंने मुझे बुला के दिया। अगर आपका तीस रुपये, चालीस रुपये जो भी है आपको मिल जाएगा। तो आप वेट कर लीजिएगा थोड़ा सा, तो आपको पैसा मिल जाएगा। और दोस्तों, अगर आप इसके बाद अपना मेन ब्रांच में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो सेम डे तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एसबीआई में इतनी भीड़ होती है कि उसी दिन आपको अकाउंट बंद करने में पूरा टाइम लग जाएगा और 24 घंटे के अंदर ही अकाउंट बंद होता है, तो आपका एक दिन तो ऐसे भी चला जाएगा। तो अगर आप अपना अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो एक दो दिन बाद जाइए तो आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। सो दोस्तों, इस प्रकार से आप किसी भी kiosk account को बंद करा के मेन ब्रांच में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सो दोस्तों, इस video में इतना ही। अगर आपके पास और कोई क्वेश्चन है या कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। सो video देखने के लिए धन्यवाद।